बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय चार, द्विघात समीकरण भाग पाँच में आज हम चर्चा करेंगे प्रश्नावली 4.2 की प्रश्न संख्या तीन से छः तक की। प्रश्न संख्या एक और दो की चर्चा हम पहले कर चुके हैं बच्चों। देखते हैं प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या तीन में हमसे कहा गया है, ऐसी दो संख्याएं ज्ञात कीजिए। दो संख्याएं हमें ज्ञात करनी है जिनका योग सत्ताईस हो और गुणनफल एक सौ बयासी हो। तो जब भी प्रश्न में दो संख्याओं की बात की जाती है तो हम मानते हैं छोटी संख्या या बड़ी संख्या। अतः हल में हम लिख लेंगे बच्चों, माना कि, क्या लिखेंगे, माना कि छोटी संख्या, छोटी संख्या बराबर x। छोटी संख्या को क्या मान लेंगे, x, क्योंकि संख्याओं का योग, इन दोनों संख्याओं का योग कितना दिया गया है हमें, योग हमें दिया गया है 27। अगर इसमें से छोटी संख्या x है तो बड़ी संख्या क्या हो जाएगी बच्चों, इसलिए क्योंकि योगफल 27 है इसलिए बड़ी संख्या जो है वो हो जाएगी 27 माइनस एक्स। दो संख्याएं हैं, एक छोटी एक बड़ी, दोनों का योगफल 27 है। छोटी संख्या को अगर आप x मानेंगे तो बड़ी संख्या हो जाएगी 27 माइनस एक्स। अगर आपने बड़ी संख्या को x माना होता तो छोटी संख्या क्या हो जाती, 27 माइनस एक्स। अब अब देखिए, क्योंकि अभिष्ट दोनों संख्याओं का गुणनफल, अभिष्ट दोनों संख्याओं का संख्याओं का गुणनफल कितना है बच्चों, गुणनफल वो है एक सौ बयासी। इसलिए जब आप 27 माइनस एक्स को गुणा करेंगे x से तो आपको मिलेगा एक सौ बयासी। X को अंदर गुणा कर दीजिए, क्या आ जाएगा, आपको मिल जाएगा सत्ताईस एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ बयासी, बराबर एक सौ बयासी। देखिए x को अंदर गुणा करेंगे सत्ताईस एक्स और x को x से गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर, सत्ताईस एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ बयासी।
सबको दूसरी तरफ पक्षांतरित कर दीजिए। इन दोनों को एक सौ बयासी की ओर पक्षांतरित करोगे तो ये माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस का सत्ताईस एक्स माइनस का सत्ताईस एक्स हो जाएगा और इधर ये क्या है एक सौ बयासी प्लस का है बराबर में ज़ीरो। तो ये हमें प्राप्त हो गई है एक द्विघात समीकरण। ए बी सी बता दीजिए, इसमें ए का मान है एक, बी का मान है माइनस सत्ताईस और सी का मान कितना है एक सौ बयासी। गुणनखंडों द्वारा हम इस द्विघात समीकरण को हल कर सकते हैं। क्या करते हैं गुणनखंड विधि में हम ए को सी से गुणा करते हैं। एक को एक सौ बयासी से जब आप गुणा करेंगे तो एक सौ बयासी आ जाएगा। एक सौ बयासी के ऐसे दो गुणनखंड हम ज्ञात करेंगे जिनका योग या अंतर क्या हो, बी के संख्यात्मक मान के बराबर हो। यहाँ क्योंकि ए और सी का गुणनफल धनात्मक आया है इसलिए हम इसके ऐसे दो गुणनखंड ज्ञात करेंगे जिनका योग क्या हो, सत्ताईस हो। तो एक सौ बयासी के जब हम गुणनखंड करते हैं बच्चों, एक सौ बयासी के जब हम गुणनखंड करते हैं दो गुणनखंड, तो हम लिख सकते हैं एक गुणा एक सौ बयासी, दो गुणा इक्यानवे लिख सकते हैं। फिर देखिए इसका इसका तीन गुना करिए, इसमें तीन का भाग लगाएंगे नहीं जाएगा, इसका इसमें सात का भाग लगा दीजिए, इसको सात से गुणा कर दीजिए, चौदह गुणा तेरह, इन दोनों का योगफल सत्ताईस आ जाएगा और ये एक सौ बयासी के अभिष्ट गुणनखंड हो जाएंगे जिनका कि योग सत्ताईस आता है। तो सत्ताईस की जगह हम लिख देंगे ये एक्स स्क्वायर अपनी जगह माइनस अपनी जगह, सत्ताईस की जगह लिख दीजिएगा बच्चों चौदह प्लस तेरह एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर ज़ीरो। यहाँ से आपको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स माइनस तेरह एक्स प्लस एक सौ बयासी बराबर ज़ीरो। फिर हम क्या करते हैं, प्रथम दो और अंतिम दो में से उभयनिष्ठ लेकर गुणनखंड प्राप्त करते हैं। प्रथम दो में से क्या उभयनिष्ठ आ रहा है, एक्स, अंदर बच जाएगा एक्स माइनस चौदह। अंतिम दो में से तेरह उभयनिष्ठ ले लेंगे माइनस में, तो यहाँ बच जाएगा एक्स माइनस चौदह। एक्स माइनस चौदह को भी उभयनिष्ठ ले लीजिए, आपके पास बच जाएगा एक्स माइनस तेरह और ये बराबर में ज़ीरो। अतः एक्स बराबर चौदह या बच्चों कितना, तेरह। एक्स का मान चौदह है या तेरह है। एक्स क्या था, छोटी संख्या, दोनों संख्याओं में से छोटी संख्या। अतः हम लिखेंगे यदि x बराबर तेरह तब, अगर हम x का मान तेरह लें तब देखिए छोटी संख्या तो हो जाएगी तेरह तथा बड़ी संख्या बड़ी संख्या हो जाएगी सत्ताईस माइनस एक्स, एक्स की जगह तेरह अर्थात चौदह। बड़ी संख्या क्या हो जाएगी? चौदह। यदि x का मान हम क्या लें, चौदह लें, तब देखिए छोटी संख्या हो जाएगी, छोटी संख्या हो जाएगी आपके पास चौदह, क्योंकि x हमने किसको माना था, छोटी संख्या को, तथा बड़ी संख्या हो जाएगी आपके पास, बड़ी संख्या वो हो जाएगी सत्ताईस माइनस एक्स अर्थात तेरह। क्या ये संभव है छोटी संख्या चौदह हो और बड़ी संख्या तेरह? नहीं ना, क्योंकि चौदह क्या होता है, तेरह से बड़ा होता है। तो हम लिख देंगे जो कि, जो कि संभव नहीं है। अतः x का मान क्या लिया जाएगा बच्चों, चौदह या तेरह नहीं, सिर्फ तेरह लिया जाएगा। अगर आप x की जगह चौदह लेते हैं तो हमारे पास क्या आता है, कॉन्ट्राडिक्शन आता है, छोटी संख्या चौदह और बड़ी संख्या तेरह, जो कि संभव नहीं है। अतः हम लिखेंगे अभिष्ट संख्याएं, अभिष्ट संख्याएं कौन सी हो जाएंगी, चौदह व तेरह। अभिष्ट संख्याएं चौदह व तेरह। बच्चों x का मान निकाल के मत छोड़ दीजिएगा, आपसे x का मान नहीं पूछा, x आपने अपनी तरफ से इंक्लूड किया है उत्तर में, इसलिए जब आपके पास x का मान आ जाए तब जो पूछा गया है दोनों संख्याएं वे भी निकाल के आप बताएं। अतः अभिष्ट संख्याएं क्या हो जाएगी, चौदह व तेरह। अब देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए प्रश्नावली 4.2 का प्रश्न संख्या चार, इसमें क्या कहा गया है हमसे, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए। कैसे पूर्णांक याद करने हैं, धनात्मक पूर्णांक, और कैसे क्रमागत होने चाहिए। क्रमागत का मतलब है एक पूर्णांक उसके अगला पूर्णांक, एक जोड़ने पर प्राप्त होता है। जैसे तेरह के अगला पूर्णांक चौदह, पंद्रह के अगला पूर्णांक सोलह, सौ के अगला पूर्णांक एक सौ एक, कैसे प्राप्त होता है, एक जोड़ने पर। ऐसे दो क्रमागत पूर्णांक हमें ज्ञात करने हैं जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो। जिनके वर्गों का योग क्या होना चाहिए, तीन सौ पैंसठ। तो हल में हम मान लेंगे, देखिए मानेंगे, माना कि छोटा पूर्णांक, दो, दो क्रमागत पूर्णांक है तो उनमें से एक पूर्णांक छोटा होगा और एक बड़ा होगा, तो छोटा पूर्णांक हमने मान लिया x। अतः बड़ा पूर्णांक, बड़ा पूर्णांक क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा x प्लस एक। क्या हो जाएगा बच्चों? X प्लस एक। प्लस एक करके क्यों मानेंगे? क्योंकि हमें क्रमागत पूर्णांक ज्ञात करने हैं। X के अगले वाला क्या होगा? प्लस एक कर दीजिए, अगला यानी कि बड़ा पूर्णांक x प्लस एक आपको मिल जाएगा। अब अब देखिए प्रश्नानुसार प्रश्न में हमें कहा क्या गया है, ध्यान से पढ़िए। इनके वर्गों का योग क्या है? तीन सौ पैंसठ, यानी कि x का वर्ग कर लीजिए और x प्लस एक का वर्ग कर लीजिए, फिर जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा तीन सौ पैंसठ। हल कीजिए इसे, ये आ जाएगा x square plus a plus b का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus two a b plus b square, एक का स्क्वायर एक ही आएगा, बराबर कितना? तीन सौ पैंसठ। ये एक को उधर ले जाके घटा दीजिए, कितना हो जाएगा? तीन सौ चौंसठ। इस तरफ आपके पास हो जाएगा एक्स स्क्वायर कितना? टू टाइम एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर दो एक्स स्क्वायर प्लस का दो एक्स और इधर मिल गया आपके पास तीन सौ चौंसठ। दो उभयनिष्ठ लेके भाग लगा दीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स बराबर, देखिए दो का भाग लगाएंगे, दो एकम दो, दो अंटे सोलह और दो दूनी चार, एक सौ बयासी। एक सौ बयासी को इधर लाके सोचिए, आपको मिलेगा x square plus x minus एक सौ बयासी बराबर जीरो, जो कि क्या है, एक द्विघात समीकरण है। इसको हल कर लेंगे हम किससे, गुणनखंडों द्वारा या गुणनखंड विधि से। क्या करेंगे, ए बी सी के मान बता दीजिए मेरे को। ए तो आपको मिल गया एक, बी मिल जाएगा एक और सी मिल जाएगा माइनस एक सौ बयासी। क्या करते हैं गुणनखंड विधि में, ए गुणा सी करते हैं, माइनस का एक सौ बयासी आ जाएगा। माइनस का एक सौ बयासी क्या बता रहा है, एक सौ बयासी के ऐसे दो गुणनखंड ज्ञात कीजिए जिनको घटाने पर b का संख्यात्मक मान अर्थात एक आए। अभी हमने एक सौ बयासी के गुणनखंड किए थे ना, तेरह गुणा चौदह, तो इनको घटाने पर एक भी प्राप्त हो रहा है। पिछली बार हमने जोड़ने पर सत्ताईस प्राप्त किया था, ये हमारे लिए आसान बन गया है। प्रश्न संख्या चार, तीन की सहायता से हम इसको भी हल कर लेंगे। तो देखिए एक के स्थान पर हम लिख देंगे चौदह माइनस तेरह, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस अपनी जगह एक के स्थान पर चौदह माइनस तेरह एक्स माइनस एक सौ बयासी बराबर जीरो।
यहाँ से जब आप x को अंदर गुणा करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस चौदह एक्स माइनस तेरह एक्स माइनस एक सौ बयासी बराबर ज़ीरो। प्रथम दो में से उभयनिष्ठ ले लीजिए x, अंदर बच जाएगा x प्लस चौदह। अंतिम दो में से उभयनिष्ठ ले लीजिए तेरह को, यहाँ बच जाएगा x प्लस चौदह। माइनस के तेरह को उभयनिष्ठ लेंगे बच्चों तो अंदर साइन चेंज हो जाएंगे। X प्लस चौदह को भी उभयनिष्ठ ले लीजिए, अंदर बच जाएगा x माइनस तेरह बराबर जीरो। अतः x बराबर तेरह या माइनस चौदह। क्योंकि क्योंकि हमें पूर्णांक कैसे ज्ञात करने थे, धनात्मक पूर्णांक, और यहाँ हमने माना था छोटा पूर्णांक क्या है, x। तो हम लिखेंगे क्योंकि x एक धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक है, अतः x बराबर सिर्फ कितना होगा, तेरह, माइनस चौदह नहीं लेंगे बच्चों। यहाँ पर भी लिख दीजिए माना कि छोटा धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक। ठीक है, जब आप अज्यूम करें माने तब भी उसको बता दीजिए कि हमने धनात्मक माना है, प्रश्न में हमें धनात्मक पूर्णांक ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो क्योंकि x धनात्मक पूर्णांक है अतः x बराबर तेरह ही मान्य होगा। देखिए अतः लिखेंगे, अतः छोटा पूर्णांक बराबर तेरह तथा बड़ा पूर्णांक बराबर तेरह प्लस एक अर्थात चौदह, तेरह प्लस एक अर्थात चौदह, ठीक है ना। या आप लिख सकते हो अतः अभिष्ट अभिष्ट क्रमागत धनात्मक पूर्णांक, ये लिखना ज्यादा उचित रहेगा बच्चों। अभिष्ट धनात्मक क्रमागत धनात्मक पूर्णांक क्या होंगे, तेरह व चौदह। कितने, तेरह व चौदह वो धनात्मक पूर्णांक है जिनके वर्गों का योग क्या है, जिनके वर्गों का योग है तीन सौ पैंसठ। इस तरीके से हल कर लेंगे प्रश्न संख्या चार को। आगे देखेंगे बच्चों प्रश्न संख्या पांच। एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई इसके आधार से सात सेंटीमीटर कम है। ऊंचाई की बात हो रही है, ऊंचाई क्या है, आधार से सात सेंटीमीटर कम है। यदि कर्ण तेरह सेंटीमीटर का हो तो अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए। अच्छा देखिए, एक समकोण त्रिभुज की बात हो रही है, ये वो समकोण त्रिभुज है, ए बी सी, अगर आप इसका आधार ले लेते हैं x, तो इसकी ऊंचाई क्या हो जाएगी, x से सात कम, ठीक है, और कर्ण कितना है, तेरह सेंटीमीटर। तो इसको मैं मान लेता हूं आधार को x सेंटीमीटर, ये हो जाएगा x माइनस सात सेंटीमीटर। हल में क्या लिखेंगे, देखिए हल में लिखेंगे माना कि, माना कि अभिष्ट, अभिष्ट समकोण, समकोण त्रिभुज की, त्रिभुज का आधार, आधार बराबर x सेंटीमीटर। अतः ऊंचाई या लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार त्रिभुज की ऊंचाई, त्रिभुज की ऊंचाई, ऊंचाई क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी आधार से सात सेंटीमीटर कम, x माइनस सात सेंटीमीटर, x माइनस सात सेंटीमीटर बच्चों, कितनी, x माइनस सात सेंटीमीटर। क्या आपको समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाओं के मध्य संबंध याद है? बिल्कुल, पाइथागोरस प्रमेय से हम जानते हैं। लिखेंगे क्योंकि समकोण त्रिभुज के लिए, समकोण त्रिभुज में लंब, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर बराबर किसके होता है, कर्ण स्क्वायर के। लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर बराबर क्या होता है, कर्ण स्क्वायर। समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाओं में यह संबंध क्या कहलाता है बच्चों, पाइथागोरस प्रमेय। अब हम लिख देते हैं ऊंचाई, लंब अर्थात ऊंचाई, ऊंचाई कितनी है, x माइनस सात, यहां से आपको मिल जाएगा x माइनस सात का होल स्क्वायर, आधार कितना है x, उसका स्क्वायर बराबर कर्ण अर्थात तेरह का स्क्वायर। हल कर लेते हैं, a माइनस बी का होल स्क्वायर दिख गया, क्या होता है a माइनस बी का whole square, a square minus two A B plus B square. तो यहां से ए स्क्वायर माइनस टू, ए की जगह एक्स, बी की जगह सात, x square minus two A B plus B square, B की जगह है सात, इसका स्क्वायर और ये एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर हो जाएगा एक सौ उनहत्तर।
यहाँ से हमें मिल जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स प्लस एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर माइनस सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, ये प्लस का उनचास उधर जाके घट जाएगा। एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर कितना हो गया, दो एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स बराबर नौ में से नौ गया ज़ीरो, सोलह में से चार गया बारह, ठीक है, एक सौ बीस। दो कॉमन लेके भाग लगा देंगे तो आपको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस साठ बराबर जीरो। द्विघात समीकरण आपको प्राप्त हुई है, हल कर लेंगे गुणनखंड विधि से। ए बी सी के मान बताइए, ए का मान है एक, बी का मान है माइनस सात, सी का मान है माइनस का साठ। ए गुणा सी करेंगे माइनस साठ आएगा, माइनस का गुणनफल आया है अर्थात साठ के ऐसे दो गुणनखंड हमें ज्ञात करने हैं जिनको घटाने पर बी का संख्यात्मक मान अर्थात सात आए। तो साठ के गुणनखंड कीजिए, एक गुणा साठ लिख सकते हैं, दो गुणा तीस लिख सकते हैं, चार गुणा पंद्रह लिख सकते हैं, ठीक है। अब दो का भाग नहीं जाएगा इसमें तो तीन का लगा दीजिए, इसको तीन से गुणा कर देंगे, बारह गुणा पाँच लिख सकते हैं। घटाने पे कितना आना चाहिए सात, तो बारह में से बारह में से पाँच घटाएंगे कितना आ जाएगा सात आ जाएगा। ये साठ के हमारे ऐसे दो गुणनखंड हो जाएंगे जिनको घटाने पर सात प्राप्त होता है। तो यहाँ लिख देंगे हम एक्स स्क्वायर माइनस अपनी जगह सात की जगह बारह माइनस पाँच, एक्स की जगह एक्स माइनस साठ बराबर जीरो, गुणा कर लीजिए अंदर तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस पाँच एक्स माइनस साठ बराबर जीरो। ये सारे कार्य हमारे माइंड में करने वाले हैं, रफ वर्क है बच्चों, माइंड में कीजिएगा इनको। अब हम क्या करेंगे, प्रथम दो और अंतिम दो में से उभयनिष्ठ लेंगे। तो प्रथम दो में से x उभयनिष्ठ आ गया, x माइनस बारह बच गया। अंतिम दो में से पाँच उभयनिष्ठ आ गया, यहाँ पे भी x माइनस बारह बराबर जीरो। x माइनस बारह को भी उभयनिष्ठ ले लीजिए, x माइनस बारह उभयनिष्ठ आ जाएगा तो यहाँ बच जाएगा x प्लस पाँच और बराबर जीरो। अतः बच्चों x बराबर, अतः x बराबर बारह या माइनस पाँच। अब देखिए क्योंकि x को हमने क्या माना था, समकोण त्रिभुज का आधार माना था, तो ये ऋणात्मक नहीं हो सकता, इसलिए लिखेंगे क्योंकि x समकोण त्रिभुज का त्रिभुज का आधार है आधार है, अतः x never be minus five, x ऋणात्मक नहीं हो सकता, इसलिए इसलिए x का मान सिर्फ क्या होगा, बारह। अतः लिख देंगे बच्चों अभिष्ट अभिष्ट भुजाएं, अभिष्ट भुजाएं, हमें समकोण त्रिभुज की भुजाएं ज्ञात करनी थी। आधार, आधार आ जाएगा बारह सेंटीमीटर तथा ऊंचाई, ऊंचाई हमें मिल जाएगी कितनी, ऊंचाई मिल जाएगी बारह से सात कम अर्थात पाँच सेंटीमीटर। इस प्रकार से हल कर लेंगे प्रश्न संख्या पाँच को, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी बच्चों, आसानी से द्विघात समीकरण को हम हल कर सकते हैं गुणनखंड विधि द्वारा। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या छः। एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ बर्तनों का निर्माण करता है। एक विशेष दिन यह देखा गया कि प्रत्येक नग की निर्माण लागत रुपए में उस दिन के निर्माण किए गए बर्तनों की संख्या के दुगने से तीन अधिक थी। एक विशेष दिन क्या देखा गया, जितने बर्तन बनाए गए उसके दुगने से तीन अधिक क्या है, एक बर्तन को बनाने की लागत। यदि उस दिन की कुल निर्माण लागत नब्बे रुपए थी तो निर्मित बर्तनों की संख्या और प्रत्येक नग की लागत ज्ञात कीजिए। प्रत्येक नग की लागत हमें ज्ञात करनी है और उस दिन कितने बर्तन बनाए गए ये भी हमें ज्ञात करना है। तो हल में हम लिखेंगे बच्चों, हल में हम लिखेंगे माना कुल निर्मित, कुल निर्मित बर्तनों की संख्या, संख्या बराबर x। हमने कितने बर्तन बनाए उस दिन, x बर्तन। अतः, अतः बच्चों प्रत्येक बर्तन, प्रत्येक बर्तन की निर्माण लागत, हर एक बर्तन की निर्माण लागत क्या होगी, वो हो जाएगी जितने बर्तन बनाए उसका दुगने से तीन अधिक अर्थात दो एक्स प्लस तीन रुपए। क्योंकि, उस दिन उस दिन की कुल निर्माण लागत, कुल निर्माण लागत कितनी है? नब्बे रुपए है। इसलिए कुल निर्माण लागत हम कैसे निकालते हैं? एक बर्तन को बनाने में जितने रुपए लगे उसको हम गुणा कर देंगे कुल बर्तनों से, तो हमारे पास आ जाएगी कुल, कुल निर्माण लागत अर्थात नब्बे रुपए। X को अंदर गुणा कर लेंगे तो हमें मिल जाएगी एक द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस नब्बे बराबर जीरो, जिसको हम हल कर लेंगे गुणनखंड विधि से। क्या करेंगे, ए गुणा सी कितना आ जाएगा, माइनस एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी के ऐसे दो गुणनखंड ज्ञात करेंगे जिनको घटाने पर तीन आए। तो देखिए एक सौ अस्सी के ऐसे दो गुणनखंड जिनको घटाने पर तीन आए, एक गुणा एक सौ अस्सी घटा के देख लीजिए, दो गुणा नब्बे घटा के देखिए तीन नहीं आएगा, चार गुणा पैंतालीस घटा के देखिए तीन नहीं आएगा। इसमें तीन का भाग लगा दीजिए पंद्रह, इसको तीन से गुणा कर दीजिए बारह, घटा के देखिए तीन आ जाएगा। तो अभिष्ट गुणनखंड हो जाएंगे पंद्रह गुणा बारह, तीन के स्थान पर हम लिख देंगे दो एक्स स्क्वायर और तीन के स्थान पर हम लिख देंगे पंद्रह माइनस बारह एक्स माइनस नब्बे बराबर जीरो। एक्स को अंदर गुणा कर लीजिए, दो एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स माइनस बारह एक्स माइनस नब्बे बराबर जीरो। प्रथम दो में से एक्स उभयनिष्ठ आ गया, दो एक्स प्लस पंद्रह अंदर बच गया। अंतिम दो में से क्या उभयनिष्ठ आ जाएगा, छः एक्स, छः उभयनिष्ठ आ जाएगा, अंदर बच जाएगा दो एक्स, दो एक्स प्लस पंद्रह। छः उभयनिष्ठ आ जाएगा बच्चों, एक्स उभयनिष्ठ नहीं आएगा, इसके पास एक्स नहीं है तो छः उभयनिष्ठ आ जाएगा। दो एक्स प्लस पंद्रह को भी उभयनिष्ठ ले लीजिए, दो एक्स प्लस पंद्रह को भी उभयनिष्ठ ले लिया, अंदर बच गया एक्स माइनस छः बराबर जीरो। अतः एक्स के दो जो मान आएंगे हमारे पास कौन कौन से आएंगे, देखिए अतः एक्स बराबर आ जाएगा छः या माइनस पंद्रह बटे दो। एक्स बराबर क्या आएगा, छः या माइनस पंद्रह बटे दो। क्या x का मान माइनस पंद्रह बटे दो हो सकता है? याद कीजिए हमने x किसको माना है, बर्तनों की संख्या को। तो क्या कभी माइनस में हो सकती है बर्तनों की संख्या? नहीं ना। तो हम लिखेंगे क्योंकि x बर्तनों की संख्या है, बर्तनों की संख्या है, अतः X कभी भी ऋणात्मक तो नहीं होगी, तो x का मान माइनस पंद्रह बटे दो नहीं होगा, इसलिए x का मान क्या लेंगे हम, छः लेंगे। अतः बर्तनों की संख्या, बर्तनों की संख्या कितने बर्तन बनाए हमने उस दिन, छः, तथा प्रत्येक प्रत्येक नग की निर्माण लागत क्या हो जाएगी, निर्माण लागत वो हो जाएगी इसके दो गुने से तीन अधिक, बारह का छः का दो गुना बारह, बारह में तीन जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, पंद्रह। प्रत्येक नग की निर्माण लागत क्या आ जाएगी, पंद्रह रुपये। कितने बच्चों, पंद्रह रुपए। इस तरीके से हल कर लेंगे हम प्रश्न संख्या छः को। एक दिन में निर्मित बर्तनों की संख्या मानेंगे, उससे प्रत्येक नग के निर्माण लागत निकालेंगे दो एक्स प्लस तीन। कुल निर्माण लागत हम कैसे निकालते हैं, बर्तनों की संख्या को एक बर्तन बनाने में जितने पैसे लगे उससे गुणा कर देंगे, कुल निर्माण लागत के बराबर होगा। द्विघात समीकरण हल करना हमने सीख लिया है, गुणनखंड विधि से हल कर लेंगे। एक्स के दो मान, ऋणात्मक मान को हम ग्रहण नहीं करेंगे क्योंकि बर्तनों की संख्या ऋणात्मक नहीं हो सकती, अतः x का मान छः अर्थात बर्तनों की संख्या छः और बर्तनों की संख्या के दुगने से तीन अधिक क्या जाएगी, प्रत्येक बर्तन की निर्माण लागत आ जाएगी, जो कि कितनी आई, पंद्रह रुपये। उम्मीद करता हूँ सभी प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। आप पुनः दोहराएंगे बच्चों। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।